Hello guys, zero to hero series का आज हमारा day फोर है। अभी तक हमने ऑलरेडी थ्री वीडियो अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखे, जा करके वो वीडियो को भी देख लीजिएगा, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग four type of shading technique सीखने वाले हैं। चार तरीके की शेडिंग टेक्निक आज मैं आपको सिखाऊंगी। तो सबसे पहले तो मैंने फोर सर्कल्स ड्रॉ कर लिए हैं। तो पहला जो हमारा टेक्निक है उसको बोलते हैं टोनल। तो क्या बोलते हैं? टोनल बोलते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ सबसे पहले तो। चलिए गाइस, यहाँ एक छोटा सा मैंने पोर्शन छोड़ा है, वहाँ हम शेडिंग नहीं करेंगे, ठीक है, वो वाइट पोर्शन रहेगा। तो गाइस, इसका मतलब ये होता है कि एकदम डार्क से लेकर लाइट तक हमने शेड करना है, कुछ इस टाइप से। देखिए सबसे पहले हम थोड़ा प्रेशर का अप्लाई करके डार्क कर रहे हैं और धीरे धीरे हमारा प्रेशर कम हो रहा है तो उस वजह से हमारा लाइट हो जा रहा है। तो डार्क टू लाइट हमारा ये शेडिंग होता है, टोनल का मतलब यही होता है, ठीक है। तो चलिए हम बिल्कुल बॉटम साइड से स्टार्ट करेंगे, यानी कि नीचे से स्टार्ट करेंगे शेडिंग करना। थोड़ा प्रेशर का अप्लाई कीजिएगा तो हमारा थोड़ा डार्क शेडिंग होगा और फिर धीरे धीरे प्रेशर कम करते जाइएगा तो फिर वहाँ पर लाइट शेडिंग आपका हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से गाइज हमारा जो टोनल वाला शेडिंग है ये हम कंप्लीट करते हैं। लेकिन अब इसको ब्लेंडिंग भी करना है। टोनल में हमेशा हम लोग ब्लेंड करते हैं, जिससे हमारा काफ़ी स्मूथ टेक्सचर, जो हम लोग स्मूथ realistic drawing बनाते हैं तो उसके लिए हमारा हेल्प करते हैं, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ हमारे ईयरबड की हेल्प से हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर ले रहे हैं। आप चाहो तो ब्लेंडिंग स्टम्प का भी यूज़ कर सकते हो, फिलहाल आप लोगों के पास यही अवेलेबल होगा तो इसलिए मैं यही यूज़ कर रही हूँ। अभी इसका शेडो इफेक्ट बनाने के लिए हम यहाँ पर से एक छोटा सा ओवल बना रहे हैं, हाफ ओवल बना रहे हैं एंड सेम टेक्निक से डार्क से लेकर लाइट शेडिंग हम लोग यहाँ पर करेंगे, जिसमें हमारा शेडो इफेक्ट बन करके रेडी हो जाएगा। और फिर उसको आउटलाइन भी थोड़ा सा कर लेंगे जिससे कि अच्छे से हो जाएगा और फिर उसको ब्लेंड भी करना है, जिससे कि हमारे ये टोनल वाला जो शेडिंग टेक्निक है वो होता है कंप्लीट। ओके गाइस, अभी हमारा नेक्स्ट टेक्निक क्या है? हैचिंग। क्या है? हैचिंग। अभी हैचिंग में क्या होता है ना, सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देती हूँ हैचिंग किस तरीके से करते हैं। तो वो तरीका ये है गाइस, जो कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया ना, नॉर्मल जो शेडिंग होता है तो उसमें शेडिंग लाइंस आपको शो होगा, इसको बोलते हैं हैचिंग, ठीक है। सो इसमें हमने यहाँ पर सबसे पहले तो एक वाइट स्पॉट छोड़ देंगे जहाँ पर हमने शेडिंग नहीं करना है, और बिल्कुल उसी वे में हम लोग यहाँ पर सर्कल में अच्छे शेडिंग करते जाएंगे। लाइट टू डार्क करना है, लेकिन फ़िलहाल मैं एक ही शेड कर रही हूँ एंड उसके बाद फिर हम लोग जहाँ जहाँ डार्क होगा वहाँ पर हम लोग डार्क कर देंगे और फिर जहाँ जहाँ लाइट होगा वहाँ पर शेडिंग नहीं करेंगे, ठीक है। तो कुछ उसी टाइप से आपको मेन ध्यान में ये रखना है कि ये जो हैचिंग टेक्निक होता है ना, इसमें जो आपका लाइन्स है वो आपका शो होगा, जो आपका शेडिंग लाइन्स है ना वो आपको शो होगा। लेकिन टोनल में ऐसा नहीं होता है। टोनल में आपको फुल ऑन ब्लेंड हो जाता है, बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर दिखता है, कोई आपका लाइन कोई आपका शेडिंग नहीं दिखता है, लेकिन हैचिंग में दिखता है। बस यही डिफरेंस है इन दोनों में। और गाइस तो इन लास्ट हम लोग फुल ऑन आउटलाइन कर देंगे, बस वो वाइट पोर्शन को छोड़ देंगे और यहाँ पर हम लोग पहले थोड़ा सा डार्कली आउटलाइन कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर शेडो इफेक्ट बनाना है हम लोग को। सेम वही एक छोटा सा शेप बनाना है ओवल का एंड उसको वैसे ही हैचिंग टेक्निक के हेल्प से यहाँ पर हमने शेड कर देना है। बस डार्क टू लाइट हमने करना है, ठीक है। वहाँ पर जहाँ बॉल के नीचे है वहाँ पर थोड़ा डार्क करेंगे और बाकी एरिया लाइट। ओके, सो अब इसको ब्लेंड नहीं करना है। नेक्स्ट हमारे क्या है, क्रॉस हैचिंग। जैसे जिस तरीके से हैचिंग है ना उसी तरीके से क्रॉस हैचिंग होता है, लेकिन इसका टेक्निक थोड़ा सा अलग है। लाइक हमने हैचिंग इतना कर लिया, अब अपोजिट डायरेक्शन में करेंगे कुछ इस टाइप से, जैसा इसका नाम वैसा इसका काम, ठीक है। तो चलिए गाइस अब यहाँ पर वाइट एक स्पॉट छोड़ देते हैं और अब हम लोग सबसे पहले तो हैचिंग टेक्निक्स के जैसे हम लोग करते आए हैं उसी तरीके से सबसे पहले तो फुल ऑन एकदम सर्कल को अच्छे से शेड कर लेते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल मेन बेस लेयर दे रहे हैं ना, तो इसलिए हम लोग कोई भी लाइट टू डार्क या फिर डार्क टू लाइट हम लोग कुछ भी नहीं कर रहे, ठीक है। बस नॉर्मली हम लोग शेड करते जा रहे हैं जिस तरीके से हमने हैचिंग में किया। सेम हमारा फुल ऑन सर्कल को हमने फिल कर लिया। अब हम लोग हैचिंग टेक्निक का यूज़ करेंगे, यानी अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग यहाँ पर शेड करना स्टार्ट करेंगे। जहाँ जहाँ डार्क पोर्शन है वहाँ वहाँ आपको एकदम रिपीट करते जाना है, अपोजिट डायरेक्शन में आपको शेड करते जाना है, जिससे क्या होगा ना कि आपको डार्क टू लाइट पोर्शन जो हमने शो करना है वो आपका शो हो जाएगा बिना ब्लेंडिंग किए। बहुत ही अच्छे तरीके से आप एक थ्री डी बॉल बना के रेडी कर सकते हो। तो गाइस कुछ इस तरीके से हमारा क्रॉस हैचिंग भी कंप्लीट होता है। अभी तक हमने थ्री टेक्निक सीखे हैं, tonal, hatching and cross hatching. अब क्रॉस हैचिंग में सभी एक ही चीज़ बाकी है, क्या बाकी है, शेडो इफेक्ट। तो शेडो इफेक्ट में भी आपको सेम ही चीज़ करना है, क्रॉस हैचिंग का ही करना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको शेडिंग करने के लिए मैकेनिकल पेंसिल से यूज़ करके बताती हूँ, क्योंकि उसका जो लीड होता है ना वो काफ़ी पतला होता है, तो उसे आप बहुत ही अच्छे से आप पूरा एकदम हैचिंग दिखा सकते हो, सॉरी क्रॉस हैचिंग दिखा सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमने वही टेक्निक यूज़ किया और यहाँ डार्क टू लाइट हमने यहाँ पर शेड कर दिया। तो आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर भी हमारा एक थ्री डी बॉल बन करके रेडी हो चुका है। अभी एक हमारा लास्ट जो बॉल बचा हुआ है उस पर एक ऐसे टेक्निक हम यूज़ करने वाले हैं जो कि यूजुअली हम कभी बोर होते हैं ना तो हम उस टेक्निक का यूज़ करते रहते हैं। तो उसका नाम है गाइज स्क्रिबलिंग। अब ये स्क्रिबलिंग टेक्निक है क्या? तो गाइज आप कुछ जब बोर होते होंगे तो कुछ इस टाइप से गोल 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 जलेबी की तरह घुमाते रहते होंगे पेंसिल को। अगर आप एक आर्टिस्ट हो तो, या फिर एक और नॉर्मल स्टूडेंट हो तो भी कभी ना कभी तो आपने इस टाइप का एक टेक्सचर बनाया ही होगा। तो इस तरीके से भी, इस टेक्निक से भी हम पूरे के पूरे इस बॉल को थ्री डी लुक में ला सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। वैसे ही हमने एक वाइट स्पॉट छोड़ दिया और हमने शेडिंग स्टार्ट कर दिया है। सेम वही सर्कल वे में एक तरफ से घुमाते जाइए फिर इधर घुमाते जाइए, मतलब आपको बस left to right left to right आपको करते जाना है और स्क्रिबलिंग टेक्निक को आपको यूज़ करते रहना है। बस आपको गोल गोल पेंसिल को घुमाते रहना है और आप देखेंगे कि आपने काफ़ी अच्छे तरीके से आपने अपने बॉल को यानी कि सर्कल को एक बॉल में कन्वर्ट कर दिया है। बहुत ही थ्री डी एकदम ड्राइंग आपका बन करके रेडी हो जाएगा।
तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको फर्स्टली तो हमने नॉर्मली बस बेस लेयर दिया है, कोई डार्क टू लाइट हमने नहीं किया। और अब हम यहाँ पर डार्क पोर्शन को ऑब्जर्व करके यहाँ पर हम डार्क शेडिंग कर रहे हैं, लेकिन वही स्क्रिबलिंग टेक्निक से ही कर रहे हैं, नॉर्मली हम शेड नहीं कर रहे हैं। यहाँ स्क्रिबलिंग टेक्निक का ही यूज़ करना है और उसके बाद हमारा ये होता है कंप्लीट। क्या आपको लगता है ये कंप्लीट हो गया? बिल्कुल नहीं दोस्तों, अभी यहाँ पर शेडो इफेक्ट बाकी है, तो चलिए शेडो इफेक्ट भी कंप्लीट कर लेते हैं। सेम वही हमारा जो हमने शेप बनाते आ रहे हैं उसी शेप को हमने ड्रॉ करना है और स्क्रिबलिंग टेक्निक के हेल्प से डार्क से लेकर लाइट तक हमें शेड करना है। वैसे ही हमने शेड कर लिया है और हमारा शेडो इफेक्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है और ये drawing होता है कंप्लीट। सो, दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने बहुत कुछ सीख लिया, tonal hatching, cross hatching and scribbling, जो कि हमारे फ्यूचर drawing में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो इन सारी drawing को आपको ट्राई करना है और मुझे सेंड जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों फटाफट से जाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पर नया है सब्सक्राइब घंटी को जरूर बजाइए और प्रीवियस वीडियो अगर आपने नहीं देखे देख लीजिएगा। मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय गाइस।